हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल TECHNICAL HINTS में। दोस्तों आज आपको बताने वाले हैं कि टीवी के रिमोट को कैसे चेक करें कि रिमोट काम कर रहा है, ख़राब है या ठीक है। तो उसके लिए सबसे पहले आपको एक टीवी का रिमोट चाहिएगा जो हमारे पास रखा हुआ है, सोनी टीवी का रिमोट है। उसके बाद आप अपने फ़ोन का कैमरा, जी हाँ, आप अपने फ़ोन के कैमरे से चेक कर सकते हैं कि आपका रिमोट सही है या नहीं है। ठीक है, कई बार कंफ्यूज होता है कि रिमोट काम नहीं कर रहा है इसलिए चैनल चेंज नहीं हो रहे हैं या कुछ, तो इसमें आप इजीली चेक कर सकते हैं रिमोट को कि कैसे काम करता है कि नहीं करता है। तो सबसे पहले रिमोट है हमारे पास ये, और उसके बाद अपने फ़ोन का कैमरा ऑन कर रखा है हमने, आप देख सकते हैं। तो फ़ोन के कैमरे में आपको क्लियर दिखेगा। ये देखिए, ये मैंने ऑन ऑफ का बटन जो मैं दबा रहा हूँ, अब आप ध्यान से देखिए, ये देखिए आपको यहाँ पे एक सेंसर दिख रहा है, उस सेंसर में जो लाइट ऑन हो रही है तो आपका रिमोट काम कर रहा है। जी हाँ, ये आपके फ़ोन के कैमरे में ही आपको दिख जाएगा। आपका फ़ोन के कैमरे में सामने करके और कोई भी बटन दबाएंगे, अगर ये सेंसर में ये लाइट आ रही है तो आपका जो रिमोट है वो वर्किंग कंडीशन में है। ये देखिए, कोई भी आप बटन दबाएंगे, धीरे धीरे एक एक बटन मैं दबा के दिखा रहा हूँ, हर बटन में सेंसर की जो लाइट है वो ऑन हो रही है। That's mean आपका रिमोट जो है वो वर्किंग कंडीशन में है। ठीक है, तो ये देखिए, ये चैनल मैनुअली अगर आप चेंज करना ना चाहें, नंबर वन टू थ्री, तो ये सारी नंबरिंग मैंने ऑन ऑफ करके देख ली है, इससे पुश करके देख रहा हूँ तो सब में बत्ती आ रही है। ये देखिए, ये आपका वॉल्यूम के लिए है, अप डाउन के लिए, और ये आपका चैनल, डायरेक्ट चैनल चेंज करने के लिए। तो सारे बटन जो हैं आपके वो वर्किंग कंडीशन में हैं, आप चेक कर सकते हैं। आप एक एक बटन को भी चेक कर सकते हैं कि कौन सा बटन इसमें काम नहीं कर रहा है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी, बड़ा इजी है। आप अपना फ़ोन का कैमरा खोलिए और उसके सामने रिमोट को लेके कोई भी बटन दबाइए, अगर आपके सेंसर बत्ती में लाइट आ रही है तो आपका जो रिमोट है वो वर्किंग कंडीशन में है। ठीक है दोस्तों, तो कैसी लगी वीडियो आप ज़रूर कमेंट्स करके बताना, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि आप वीडियो देख लेते हैं बट चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो देखते हैं और अच्छी वीडियो लेके आएंगे आपके लिए। तब तक के लिए THANKYOU.